हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Moto G45 Android मुआल फोन में आप अपने मुआल फोन की स्लो इंटरनेट की प्राब्लम को आप सौल कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानका रही देने वालों तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखे सबसे पहले तो आपको अपने मुबाल फोन को एक बना रिस्टार्ट कर लेना है ठीक है अगलह का हम यह करना है Mobile Phone का setting का page open करना है setting के इस पेज में आपको यह network and internet पे select करना है अब इसके अंदर आपको नीचे की सेड मोगैल network का option select करना है अब यहाँ पर आपको अपने mobile phone की sim को select करना है अब इस वाले page में आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको यह option मिलता preferred network type का इसे select करना है अब दिखे इस वाले page में आपको 5G का option select कर लेना है अब दिखे अगला काम यह करना है कि आपको mobile phone का internet चालो करके mobile phone का setting page open करना है setting page में सबसे उपर सर्च setting पर select करना है यहाँ पर सबसे उपर सर्च बार में आपको लिखना है security update ठीक है तो यहाँ पर आप जो इस तरीके से security update आप लिखेंगे ना तो आपको नीचे की साइडी security update का option show होगा इसे select करना है आपका phone directly आपको इस setting में लेकर आ जाएगा security update का यह option select करेंगे तो आपका यह page आएगा इस page में अगर आपको इस तरीके से download, install या फिर यह restart now अगर यह option दिखाई देता है तो इस option को tap करके अपने mobile phone के software को update कर लेना है तो देखें यहाँ पर आपको ने एक काम और करना है कि आपके mobile phone में जो apps आपके update नहीं है ना उन सभी apps को update करना है अपने play store में जाके ठीक है तो मेरे बताएवे यह सभी तरीके आप use करेंगे तो इससे आपके mobile phone के slow internet की problem solve हो जाएगी ठीक है